वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते सेखन जरिया चैनल लाल जुड़े सारे दर्शकांदा सी स्वागत कर देयां जेवें के सी जान देयां कि सिंगु बाडरते जेड़ी बेदबी दी कटनावा परीया उस्तों बाद नहांग सिंगा ने बेदबी दी दोशीनों मौके दे सोद्या ते उस्तों बाद काफी एस कटनादे उपर किंतू प्रांतों शिरूओ एज़े वेच पाईरंजी सिंग्ट ड्रियाले जहां हरचिंदर सिंग दिलगीर वलों को इसवाल आए कि जेस गरंथ दी बेदबी कीती गई सर्बलो गरंथ दी ओ गरंथ जेड़ाया गुरूदी कृत नहीं है ते काफी जड़ी सिख जगदे वे चेशी जिनों लहके एक दुचित्ती जड़ी बनाई गई गई है ते ग्यार में वारों करता कर रहे ने आं उन्ननल गलबत कर दे या अजब भब जी जड़ा स्वाल मीडिया दे वे चाहराया कि जो सर्बलो गरंथ ओ गुरूदी करित नहीं है के दे बरे तुसी जड़ा संगतनों चानना पाउट सर्बलो गरंथ करगी तर पादशा गुरु गोवंद सिंग सेभ जीदी अजीम रचना है अते साराई गुरु का पंथ खालसा एस रचना नो सद्गुरु सेभ जीदी कृत जान करके सद्कार देंदा है गुरु काल तो लेकर के अज तक एस गरंथ नो परकाश करन दी एस गरंथ नो पठन पठन करन दी जो मर्यादा है वो गुरु के बंथ खालसे वेच पर जोलत रही है अज कल इस गरंथ दे उपर केंटू ओएं उठाये जा रहे ने जे में कुछ की सम्मा पहला दसम गुरु गरंथ सेभ जी दे उपर केंटू उठाये गए इसान सिख पंथ दी एत राचगी रही है कि सिख पंथ दे विद्वान एजन्सियां द्वारा खरीदे जान देने कदे गुरु गरंथ सेभ जी दे विच राग माला कदे पटांदी बानी कदे पगतांदी बानी कदे गुरु के पंथ खाल से दी मर्यादा दी उपर उठागन उठाओ दी हैन इसे ही तरीके दे नाल अजे सर्वलो जो कलगी तर पाथशा जी दी पावन गुरुबानी है ओदे उपर भी उठागन उठाए जा रहे हैं सो सारा ये गुरु का पंथ खाल सा के सनू कलगी तर पाथशा जी दी पावन रचना मनता है बबह जी इस गरंथ दी जड़ी रचना है ओं कादों ते किते हुई या कोजिक रचना शीरी मुबटसर सहीव दी तर दी उपर कोजिक रचना शीरी दंदमा साहिब अदे सम्पूर الحण दा जो टिका है उस साचिखन शीरी हजूः सहीव दी तर दी आःगन ऑपर इस गरंथनों पढ़ दे हां चालिस नारे बीज खाल सा मुगते पावन सिंग बले ए मुगसर सहवदा महराई सहवजी बरनन कर दे सच्चि पाज़्चा जी बचन कर दे जे में किसान कंक बढ़ देने ते ओ कंक दे दो गदाम बनाओ देने एक कोगदाम जो साल परकन का खानी है एक को बीज रख लें दे जदों मुकाविगा दूसरी वार ते खेतां वेचे वो बीज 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 लमागे महराई कल गी ता अरजी बचन कर दे ने पी जेडे मुक्त सर सहवदे वेचे चारी गुरू के सिक शीद होए ने ओगुरू के पंध खाल से दा बीज है गुरू के खाल से ने पहली गालते मुक्णा ने देखे ते जोत मदम पेंदी वेखां गे ते उना वेचे एक दे नो पेज गे फिर गुरू के पंध खाल से दी जोत नो सुरजीद कर लाँ वागे ते शीरी दमदमे सहब जो माराज कलगी तर पाधशा गए ने ते मातामा ने आथ जोड़ के बेंटी कीती भी साड़े लाल किते ने ते माराज सचे पाधशा ने क्या हो ते जंक दे मदान वेचे शिहीद हो गए ने ते असाने गुरू के पंध खाल से नो अपना पुत्तर अपना उत्तराद कारी थाब देता है चमकावर सहब दीता रती उपर ते मतामा ने क्या मोवासो करके जेड़ी चीज साड़े पुत्रादी सी वो खाल से नो दे देती है पुत्रादी नालते तुसाने अन्याईजी कीती है ते माराज ने किया शिरी अजीत सिंग, जुजार सिंग, जोरावर सिंग, फती सिंग, प्रे पंच मखाल सा सत्गुर पूरा जेने पंथ सो पंथ प्रक्ट है माराजी कहन देपा हमें चार लाल सानु प्यारे ने पर जेड़ी सत्गुरु दी पद्वी है वो पंच पर दान असंग गुरु के खाल से नहीं देती है जिना ने एपंथ खाल सा पर्गट कीता है पामना वासो करके इना तुगां दे अर्थ संप्रदा विच विद्वान पूर खिर्दा मी कर देने कि जिते राबदी दुरगा है उते पंच प्यारें दा दरबार है जितों के अमरतारी गुरु का सिख जानदा है वो दी पेशी तर्मराजी को नहीं उन्दी वो दी पेशी पंच प्यारें दे दरबार विच उन्दी तो दरबार विच पंच प्यारे केड़े ने पापना दे वैन विच वै करके गुरु के सिख अर्थ कर देने संपूरन तादा जड़ा टिका है ओ फिर माराज ने नंदेट दी तर्थी उपर जाके देता सिख पंत दे महान विद्वान महान ब्रम भेते माँ पुरिश संत गयाने गुरुबचन सिंख जी खाल सपर ड्रहबाल माँ पुरुद उन्हा ने अपने जीवन का अलदे वेचे गुरु गरंसेप जीदिया सताई के धावा कितिया अते उना ने एक गरंथ गुरू के पंथ खाल से दी चोड़ी वे चुपाया जेदा नाम है गुर्मख परकाश ओ गरंथ वेचे दसां पाद शेंज अंदा जीवन है ते नाली गुरू के पंथ खाल से दा ते ओदे वेचे माँ पुरूश बाबा विशन संग जी मराले वाले ते संत गयाने संदर संग जी खाल सा पंड़नवाले आंदा जीवन उना ने शंदा बंदी वेचे लिखया है ओग्रंथ वेचे उना ने लिखया है भी नौनदा दे कोलों अपनी अमानत नू कलगी तर पादशाने लिया ते सर्बलो बानी रची जो अब राम है कि नंदेर दी तरती उपर सर्बलो ग्रंथ दी रची ना माराज कलगी तर पादशाने की ती साथे विद्या दाते संत गयानी हरदीब संग जी सच खंडवासी माँ पुरिश ओ क्या कर दे सी पे जड़ा संपूरंता दा टिका है ना सर्बलो ग्रंथ नू और नंदेर दी तरती उपर प्रापत होया है अते माँ पुरिश बाबा संता संग जी शैनवे क्रोडी माँ पुरिश माता सहब देवां देस्तान देव पर रहन वाले माँ पुर्ख बाबा मेत संग सहब इतियाद को होर जेड़े माँ पुर्ख होए ने जहां अजोके समय दे महान विद्वान संत ग्यानी इंदर जी संग जी रखबे वाले माँ पुरिश ग्यानी शेर संग जी अंबाले वाले माँ पुरिश उना सार या माँ पुर्खां दी ए संबती है कि सर्बलो ग्रांत दी जड़ी संपूरंता है ए नंदेर दी तरती दे पढ़ी जान दिया। नितने अबन नितने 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 स्थी शुरातर है आकाल पुरूब्णी tagadakaug सरभू जीदी रचव अमननननननननननननि कार अमननननननन kis Innercouchsky माराज कलगी तर कहनाओ – Dogsan स्थीद्श नितविकति 적स्तनि के आद स्यूक यदे सरभ्लू की रचया और एक अकाल उस्तद वेचे जड़े ए चार तुका उदिया ना ये मंतर हुदा है ओदा असानी वखियान कीता है सर बलो गरंदा बीज मंतर अकाल उस्तद दे नोरे हां दिया चार तुकाने ते Lecture इस ता नितने जही का गुरू के पंत खाल से वेच ही हुदा है ते शरुरो वेचे जुच जो सरभलो ग०रीज़ बीज मनें तरही den नितने व्युक्ट और हुदा है और खालसे मेरा रूप है खालसे मैं हूं करू निवास है जिठे कलगीतर पाधशा दे बचने सरबलो पर काष्य गरंत बेचाउnd दे जिठे सरबलो गरंत दा खंड़न करदे ने फिरो कलगीतर पाधशा बलों जो एक हाल से दा अस्तोतर लिझा गया होदा भी हो अपने आप लगी खंड़न करी आ माराज कलगीतार जी ने वाई गुरू गुर्मंतर बारे वक्यान क्योंकि आद गुरू गुरान सहब जी दे बेचे चौदा सो ती आंग ने तो गुरू सहबाना ने वाई गुरू गुर्मंतर बारे कोई गाले नहीं कीती पटाने जा करके इस विज्ञा बेचे वाई गुरु गुर्मंतर बारे जरूर उस्तद कीती है उनने गुर्मंतर दी गल उते रखी है गुर्मंतर दी जड़ी व्याख्या है जहां गुर्मंतर दा अस्तोतर है जहां गुर्मंतर दी महानता है इत्यासर गरंथा मिचसानू बहुत मिल दी है पर गुरु मुख्तों जे गुर्मंतर दी उथान का, गुर्मंतर दा वख्यान, गुर्मंतर दा स्तोतर, गुर्मंतर दी अर्थ देखने होन, वो सानु सर्बलो गरंथ वेचे उप्रापत हुदे हैं, और दसां गुरुमा दी गुर्ता गदी दी गाल नहीं है, गुरु सही नहीं का शेच्छ षिव और जानगृ टृठीडर मुने अपंवें नुण स्थडियू अदिक IR हर त्र गोविंदु सहीं जी सद्डियू घृवर्य पर घृपisticu जृप्डार तर पाथा गृॉविंद साहब इज नहीं है ते जे आपाँ सर्बलो गरंथ नू वेखिये ता गुरुवादा गुरुगादी नमा इदो महराज कल गी ता अरजी नंदेड गए है एक गरंथ लखवा रहे है इसाना ता हजुद साहब दें सिखाने महराएदी चरना अरज अरजोई की ती ती सचे देव है ने उना बारे सानु पता कोई दे आप दसमी जो तो पहले दे दर्शन असाने डिठे ने आप जी किरपा करके उना दा नाम माला उना दे नामा दा वर्नन उना ने जो जो जीवन काउत की ते महराज सहब जी पर्ची मातर दसो ता गुरु गरीब नवाज इने देषकार जी किते हैं एक तोगवेच परो करके एक गुरु देव बारे लिखे एक कसाने कताब लिखी है ते दे दर्शन करवा देऊ खालसा पंथ प्रकाश एक पंथ प्रकाश है प्राचीन रतन संग पंगू तह लिखे एक ग्यानी ग्यान से करें सब तो पहला ज़गा प रहसां पाज़ चान्या जिदे नामादा वर्णन आग Abertaуса जा वह गुरु मंतर दी उती जां गुरू prayer2 गुर्णष Chief जी खुर्था kदी तो थे इस अधे महाराज न है इत न लेगे पंध प्रकाश। महाराज न चाहर दें गुरु गुर्ण सहीव जी दी गुर्ता गदी दी गाल कर दें ता इक अपां अग्या पही अकाल की तबी चिलायो पंथ सब सिखन को हुकम है गुरु माने ओ गुर्ण संपर्दा बाले विद्वान ते मन दे ये भी एक कल गीतार ने गोज पोथी बेचे अज़िकाल दे ज्यडे ने हो कहन दे जी ने ये ते गयानिगा अनसंग दे गुरु मुक तों गुर्ण सहीव जीनों गुर्टा गदी प्राबत ओई है ये पान्नी होगे ते सानू सर्बलो गरंथ वीच्छो प्रापत होगे यह अपा सर्बलो गरंथ दा खंडन कर दे हैं ते गुरु गरंथ सहब जी दी गुर्ता कर दी गुरु मुखतों देखनी होगे ते कितों देखांगे प्रति माराज सहब जी ने लिखिया अपन पहुष रिखाल से संपा दुतिया रूप सत्गुरु गरंथ था चमकारदी घड़ी वेच असी पावे अपना सरूप खाल से नो देदेता पर दूजा सरूप गरु गरंथ सहब है फिर माराज ने लिखिया दुआदस पान सत्गुर एक कहिया कहां दे बारां सूरज है यह में एक साल वेच बारां सूरज है हर एक मिने दा नमा सूरज है तो कहां दे गरु नानक सहब दी जोद बारां रूपा वेच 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 वेवरती है तो ए जो वाई गरु गर मंतर दा वक्यान है जा गुरू गरंट सेब दी गुरुता गदी दी गाला है जा खालसे दा अस्तोतर है हर एक सिख दे मुखते खालसा मेरा रूप है खास खालसे मैं हुपरू नुवास जिदो मी कोई सिख्धा दा वरास्ती मिला उन्दा ये महला उन्दा है तो उस वक्ते बोल पड़े जान्दे ने इस सर्बलू परकाश गरंथ वे जो दे तो इस वास्ते साथे यड़े वरास्ती महले ने जा समागम ने जा गुर्पुर्भ ने जा नितने में उदे विच्वी सर्बलू पाजशाजी दी गुरुभानी पड़ी जाती है, सोनी जाती है पाज़ी इस सर्बलू गरंथ दा विचावस्तु दे बरे संगतनों थोड़ी जान करी दो हाँ इस सर्बलू गरंथ दी जड़ी शुरुबात है ओ सिरी पवानी जी सहाई एथो शुरू हुन दी है कञ्यानों पवानी चावद दो बड़ी दिक्ट हुन दी है ओ गुरु नानक सहब जी दे सदातनों थे सनातन मात दे सदातनों समझ दे नहीं जे में हिंदूत अर्मदे वेचे उनाने अपो अपने देवते कलपे दे ओ कहने दे आ साड़ा ब्रमा है आ साड़ा बिचनु है आ साड़ी सुरस्ती है ता गुरू के पंथ खाल से विच क्या जानदा भी साड़ी गुर्बानी ही सुरस्ती है ओ कहने दे जी आय साड़ी पवानी है वो दुर्गादी परताई कहने दे गुरु के पंत खाल से बेसे करपान वी पख़े नहीं किया जाएंगा है सामर्थ कोश दे बेसे पबानी दा अरत करपान भी किता हो जाए है संसक्रिडिय thereby कोशया बेसे डिशनरचows बेसे पबानी दा अरत करपान भी पबानी शेऑबनी व्यक्स एखनी हो भे ताँ दसमें पादशा गुरु गुरु अबन सिंग जी माराज जिते उना ने अवतारांदी कथा हरम भी ये ने चबी अवतारांदी कथा ओदे आद विच माराज सहभ जी ने अकाल पुरुखदा अस्तोतर लिखे आ है बड़ा अदबत अस्तोतर है ओदे वेच पुवानी दा नाम अर्थ माराज ने पुवानी शब्दी व्याख्या कहती है तो सहभ जी कहन दे जिनने एज जगतनों परगट कीता है ओदा नाम है पुवानी पावे अनी पाव मैने संसार नो अनी मैने लेंदा पाव परगट कीता है सोही पवाणी नाम कहायो वह गुरु दा नामी पवाणी है यह मैं हिंदु तर्म वे संगरान्ध मनाई जान दी सी लोग बामना दे कोुँ जागे पत्रियां कलॉंग दे सी सच्चे बादशाह जीने संगरान दे उपर बारा मा लिख दे संगरांते हो ही है पर हिंदू दर्म दी संगरांद मनावन दी मर्यादा हो रहा है सिखां दी संगरांद मनावन दी मर्यादा हो रहा है लवज जो ही है पगवती लवज है ओ दुर्गा माई ली वरत दे है खालसा कृपान ली वरत दा है गुरु गरंथ सहे वेच पगवती शब्द पगवंत अकाल पुरुखदे पजारी लई भी वरते आ गया है इसलिए शब्दान देके रेवेची आ करके लोग कई वार परमगरस्त हो जान दे हान सरबलो गरंथ वेची पहला सिरी माया दास्तो उतर है देवाली होनी है लोग आने माया दी पूजा करनी है प्यारे दया सिंग ने बेंटी कीती माराज आप जी दा की हुकम है सहब जी कहा है लगे नहीं हसा ने माया दी पूजा नी करनी क्योंकि महा माई ताकी है शाया जड़ी महा माया है वो ती वस्दा परशामा है असी परशामे नो नहीं पूजना असाने जो ओरीजिनल है ओधी पूजा करने है एधी गरंट दी शुरुवात उन्दी शाया रूपी हो एक है बिचरे तस्रीकोपा महा माया ताकी है शाया ओधी भी अख्या है महाराजी कहा है लगे ऐसी सिरी माया नो पूजना है एक माया ते माया दा एड़ा पती है उन्नों कहन दे सिरी माया सिरी दा अर्थ कोश काराने कीता है सिरी दा अर्थ शिरो मनी भी है सिरी दा अर्थ लश्मी मी है श्रीदार्थ स्रे मुगतिनों देन वाला भी है अते श्रीदार्थ स्री आसरेदों मी है आसरेदों मी अर्थिदा बनदा है श्रीदार्थ वाला भी है जे में शब्द वर्थ देने श्री मान, मान वाला स्री मती मात वाली यसे तरह श्री माया, माया वाला वो वाई गुरू दास्तोता है आते ओ अस्तोतर शुरू हुंदा है बाद वीची सच्चे पाजशा जी फिर केंदेने पी समेदे नाल ए तर्तीदे उपर जुद्धोया देवत्या देंता मिशकार ओधी सहता करन वास्ते दुर्गा देवी पहुंची अने पीमनादा बद कीता पीमनादा प्राहसी बीरज नाद वो बोल दा सी ते ओधी बोल ली तो ही अने का राक्ष पैदा हुंदे जांदे सी ओधी नाद तवनी वेचे ओधी बोल वेचे राक्ष नो पैदा करन वाला बीज सी अनाम सी बीरज नाद दुरुगा देवी ओदे तो आसम्रात हुनदी है ता फिर दुरुगा देवी सारे sagen होगे अकाल पुरुखदी पूजा करदे हैं अकालपुरुख Samности प्रमेशर जी फिर लोय दाbecause DRT के पर्गट हुन दे हैं और देवी दी सारे देवतियां दी रख्या करते हैं इस पर सdert-देवत humans साव जी ने बड़ाल तो मेरा करके लिखिए है अनेकाई सचे पाद्शाह जी ने एदे बेच आरतिया लिखिए है अनेकाई महराज ने अलंग कार लिखे अनिक काई बोलियां वेचे जांगदा प्रदर्शन करके दिखाया है अते ए ग्रांथ वेचे सव अंग अकाल पुर्ख प्रमेशर दी उस्तत कीती जान दी ये सारे देवतियां बना वो सव अंग अंगदा है वो संस्क्रित वेचे है फिर इस ग्रांथ दी पाठ के में करना है इस ग्रांथ दी पूजा के में करनी है वो दा भी बरनन है पन्या अद्यायां वेचे ए महा अद्बत ग्रांथ दी समावती हुदी फिर माराज अखीर दे केंदे ने नाव लाख अराकी मिले मिले सराइचे लाख सवालाख हाथी मिले देहो जहे अबलाख अखीरते माराज अकाल पुर्ख देचरन केंदे हैं नाउ लाख कोडे होना सवालाख हाथी होना एक लाख निशान से माँवाले निशान की सेंग होना सवालाख कोडे जाना सवाल अक थी नौला कोड़े सवाल अक निशान की निजसान पकड़के अगए-गए खास सवारी पन्यचला है निजण लाक निशान वॉई गरू का खालसा जीत थै सतर छोगान गरू को दूसा है दी खास सवारी वेच चले जिमें मला चड़दा ना एक कोड़ा मारा ये कलगी तर पाच चड़दा हुंदा है तो केंदे अखीरते हुदे अस्तलव राज जितो सूरे चड़दा जाके भते हुंदा उत्थो तक गुरू के पंद खालसे दा राज होगे बाद विच अवताराह दी कथा हुदी है इस तरीके दा इस गरंत दा वेशे वस्तौ है इस गरंत दे कले कले विशे दे विचार करिये ते बड़ा लंभा समा लग जाएगा तो ये जो संखेव रूप दे वेच इस गरंत दा विशा वस्तौ मैं आप संगतां ते समक्षी रखेया है पैला तो रत्रूप पेची सी संग् साभ जटिदार बाभा संता संग जी शानुमे करोडी उना दे गुरुदिय बाभा मेतं संग जी उना ने उना दी जड़ी निजी खाहच से उदे बताबक एनों शिपवाया ते नियंग सिंगा दे शाउनिगा वेचे दा प्रकाश कीता गया अते पहला हाथ लिखत रूप दे वेचे शिरीय काल तक सहब दे पिछे बाबा गरबाग सिंग जी दास्तान है नियंग सिंग जी जड़े मिसल शीदां तरना दाल दे दूजे मुखी रहे ने अते पियारे दया सिंग जी तो बाद समें दे नाल शिरीय नादपुर सहब दी सिवा संबाल कलगी तर दी हुकमा नालो कर दे रहे श्री केसगट सहब दे जैसेदार भी रहे ने उना दे भूंगे वेचे गरंत दा प्रकाश रहा है इस गाल दी गवाई अनिकें तार्म गरंत पर दे ने दमदमी तक साल दा जिते त्यास लिखे अगया है उदे वेच वी एगाल लिखी गई गया है और श्री दमदमा साहिब भूंगे आदे वेचे एदा प्रकाश रहा है साच खान श्री हजूर सहब एखे गाल करिये ताता सहब दे ना आली माता पाक गुजी दास्तान अजवी उते प्रकाश है और श्री केस्तगार सहब गाल करिये गुर्द्वरा शिही दी बाग आजवी अदबत बीड़ दा प्रकाश है पत्ना सहब इखे उतने महांत बाबा सुखा संग जी ओए ने ओना दी लिखी हाथ लिखत बीड़ दा प्रकाश उता रहा है है तक सहब आना देवी इस गरंथ दी महांता इस गरंथ दा प्रकाश समे समें दे हुनदा रहा है वजी सब तो प्राणी बीड़ जए कोई मिल दियो वेज़ ओ केड़ी है सर्भलोग रांत दी सब तो प्राणी जडी बीड है ओ मातापा गोजी देस्तान ते जडी प्रकाश बीड है मातापा गोजी दी बीड इते मारास्टर देवेच है मातापा गोजी दा मुंगाय होते ओ बीड शुबाय मार है आते ननक्याने साहब भी बीड मेल दी है उदेव पर भी सान सम्मत लिख्या होया है गोरद्वारा शिहीदी भाग वाली बीड भी है एक माँ पुर्ख बाबा बली संग जी ओयने ओना दी लिखी बीड गुर्मत वद्याला पंबोई वेच्वी है एक ग्यानी चंदा संग जी ओना दी लिखी वई बीड वी है एक नामतारी संप्रदा दे वेच्वी हाथ लेखत बीड इस ग्रांत दी शिबाय माल है सब दो प्रानी जीड बीड है उमाता पागो जी वालेस्तान दे उपर शिबाय माल है पापपची आखरी स्वाद केंदे कि सरब्लो गरंत दे वेच पिंगल गरंत दे जहीडा हो नdriving है ते रूपधी पिंगल द जिकर देवेच जांदे आज पर जिडी संपूरनता मन्नी जान दीूरूपटी पिंगल संग एक जान दी यह eerste चीञै उत्ता जी दियां बारा है गुरु अरजन सहीदे वेले के आस वेच पर सांगा हूँ था महराइने पाई गूर्दाज सहीद न वागया की तब आप जी बानी लिखो आप जी दी बानी गुरू गुरु गुर्ण सहीद जी उस दी कुंजी होंगे वरदान पहला ही दे देता पाई वारां पढ़के वेखिए ते वारां नादी सम्पूरंता गुरु अर्गवेंसा वेले उन्दी पांच पियाले पांच पीर छट्थम पीर बैठा गुरु पारी शिमे पादशादा जिकर है वर्दान पजमे पादशादे वेले ते जे को मूर खोटे कवे पिये पाई गुर्दादी बानी नहीं है गुरु अर्जंदा वर्दानी नहीं है क्योंकि एदी सम्पूरंता जेड़ी है वो ते हो रही है शिमे पादशादे बैठे इसे तरह किर्पाराम पंड़ था जेड़े किश्मीर तों चलके आए नाम पादशादी ने जिना दे वास्ते कुर्बानी कीती है डी बड़ी तो ऐसे सत्गुरु जी गुरु तेग बहादर सहीब जी उना ने किर्पारामनु किया उत्थे कुर्बानी दी लोड़े एथे विद्या दी लोड़े तुसी शांद शाहतर दे फारसी दे संस्क्रिट दे मारो एथे रहे के विद्या पढ़ा गुरु गर्ण सहीब जी नू संपूरन कंठो चारन वाले कलगी तर पादशाए उना नू पड़न दी लोड़ कोई नहीं सी तो क्यों दे तुर्दरगाओं में पड़े सांद दुज्यानू विद्या बक्षिन वाले सांद गुरु गर्ण सहीब नू कंठो चार के लखमोन वाले सांद दमदबा सहीब और एक लगक मर्यादा करन वास्ते मारे ने किरपा राम दे को लो फार्सी संस्क्रित शांद शाहत्र सक्या और किरपा राम ने अमरत भी शक्या किरपा संग भी सजे चमका और दी गड़ी वेचे सचे पाध्षा गुरू गोविन संग जी उना ने अपने जीवन काल देवेश जित्हे चवदा जंगा लड़ियां उत्हे बहुत सारा साहित सचे पाध्षा जी ने माराज ने रचना करवाई भी माराज दी सबच बिविंजा कभी मुख होरा निकां कभी रहीं दे संसाओ तो अपर दी और ना दी गिंगती है तो माराज सहिब घरेक को लों पाध्षा बेच लखवाऊं दे रहां दी पिस संस्क्रिपाण ये बड़ी उखी है सिखान पाध्षा जिकार दी तो सच्चे पाध्षा जी ने जे में करदारी लालतूं एक पिंगल लखवाया गॉंग कभी तो में पिंगल लखवाया सर भल बेंटी की तीवे तुसी भी खुश पिंगल नू सुखेन करके तो कि पिंगल एक रीखी हो या उन्हें शांदी शाहितर लिखा पहला संस्क्रित वेच से बेद भी शंदा वेची लिखे गए तुसी इस तरह करो भी उनू पाशा वेचे सब खा जा उन्हें ने कुछ शुरू की ता पर जंगांदे वेच चुमकावर सही शादत हो गए पूरा ना हो या जिदो मारे नंदेड गए है तो किरपा राम दा सिख जै कृषिन होते जाके मिलिया कल की तरपाद शाहिए मारे सही जी ने किया भी तुस्वाड़े विद्यापड़ा उन वाले आंदा शिच हैं तो साड़ा गुर्पा ही लगदा है जड़ा काम होना दा दूरा सी हो काम अनू तू पूर्या कर नाले दर सर बलोग रांत दी रचना सी प्यारे दया संग जी लिख रहे थी पची सिख सुन रहे हैं तो मारे सही ने लिख देती हैं तो यह किसे ने शांद शाहितर पढ़ना है ता है यह रूपदी पिंगल देविचों सिख ले ओ दुरुनान वा इशारा कर देता भी तूसी लिखो फिर कभी जाए अगरिशन है लिखन लग प्या मारे सही जी आग्या हुए व एक आध वेचे मारे साच खान लू चले जाना भी उन्नी किस तारां तो अन्नी इस वीद दे वेच उन्हे और गरांथनों पूरे और बवनजा शांद उन्हें बनाय थे अना प्यादा अनना भी लिखन ता ओन्धा टांग तरीका है जो कंून है उन्हे और वेच लिखे लि साल हो अबदे लेगी ज कर लोग नो गाउनदे कई तंग तरीकी है इससे तरह एक शांत्स दिफयों कई कई किसमाने यै कर लोग तक का बदे नोग वखवाक पर थिल्गन कुछ कई तंग माउथ कॉछा इससे तरह जेड श्वईया ए उदे बत्ती भूप ने एक कबेत पे दावली ग्रांथ है शांद शाहितर दा अंडर नियाल सभी मार आइदा लिए उन्हाने एक सो आठ परकार दी कबेत लिखी है किरपा राम में बश्चा करना किरपा राम जी के डिखी है, है उन्हार परकार दी खातार दी है इस गाल नो खोज खोज के, इस गाल नो सोच सोच के, इस गाल दी पोछगेश कर देया, उना नो बविंजा शंदा दा पुरूप लेख देया, जो किर्प राम जी दा कराना सी हो दे उनसार 11 साल लागे, इस वास्ते एहुज जड़ा शंका करना है ते बहुत निर मूल, ते ब बलो ग्रंथ बारे होन तक की की जड़े कार्ज कीते ने इस ग्रंथ बारे, मैं इस ग्रंथ दी संत्या, साड़े विद्या गुरुदेव, सचखंडवासी, संतग्यानी हरदीव संग जी, हजूरी डक साल वाले माप्रश, उना दे कोलों ए विद्या प्राब्र कीते, वो नो विद्या बक्षी, हते विद्या बक्ष करके ने आलकरता आर्थ कीता, हते उना दा जीवन से, वो अपने आप दे विच एक टक साल से, मैं उना दे कोलो ए इस ग्रंथ दी संत्या कीती, पाठ पेद जा प्रासदियां गल्तियां ने मेरे मान दे विच काफी स्वाल कीते, नंदेड तो संत्या करन तो बाद गुर्दोरा शिहीदी बाग शिरी अनाद प्रसाइब, जो तरना दाल मिसल शिहीदा दी वड़ी शोणी है, उत्हुंदे संचालक मां पुरुष संत बाबा गुरुदेव सिंग जी, उना दी चर्ण शर्ण विच रह की, ते मैं उत की संत्या पड़ाई दे नाले उपरातन बीड़ दे विचों अपने कोजड़े स्चंके से उना दुरुस्त कीता, बाद वेचे दमदमें टक साल दे विच रह करके इस गरांत दी एक कथा गुरुदेव संगा नु पड़ाई, समें दे उस्ताज सतकार जोग बाबा तर्म सं गयानी जर्नेल संग जी इत्याद गुरुकें संगा ने ओ गरांत दी संत्या दास दे पासों पड़ी, समें दे नाल समदा बाबा नु संग जी दे इस्तान ते, ये थे पाठ बोद भी होया, बहुत सारे विदवान आये, उनना ने अपने आराहां देतिगां, बाद वेच ये थे एक कथा प्रारंब होई, वदियारती संगा ने, वो कथा बड़ी सुने, समें दे नाल गुर्मत वदियाला कहरों, बाबा ठाकुर संग जी, उनना मां परिशान दे नाम परस्था पते, ते उनना दे प्रबंद का नाल ताल मेल होया, ते उनना सर्बलो प्रकाश गर आओन वानें, सारे लोग नहीं से जानते, किंट गरा ने किंट उठाया, ते करकर अदे बादी पहुंच गई, सर्बलो गरं वो सारे लोग नहीं से जानते, कञन जानें नित्ते नाम नहीं सुनें, पारेंजी संग जीयो कें डिब लो पॉधी ते वानई वेल पोथी पेशर दा थाँ है तो सर्बलो गरंथ जे उन्हाने उटंगन उठाया थे मैं सोच दा करकर वेचे सर्बलो बानी दा पर चार पहुंच जाएगा दो मिन्या तक संपूरन का था जेड़ी है और कार्ड होई गुर संगता वेचे अरलीज कर देती जाएगी और सर्बलो गरंथ पचे जीड़ा खालस पर परसंग वेचे उदा नाम खाल खाल पंथ परकास रखके तरह प एए पुस्त कर प्रकाशित कैती गई पाई चेत्र सैंक जीवन संग दी दिकान तो एपुस्त कर पराबत लुद है है तो इस गरंथ बेचे सर्बलो गरंथ दी उठान का और सर्बल संगता नो बेंटी करता है जिरूर एकताब बाई चातर संग जीवन संग दितकान तो पराबद करके पड़ो देखो कि सर्वलो गरंत वेचे कल गीतार ने किटियां किटियां बडियां बडियां बक्षिशां कीता है ऐसा ये महान गरंत है और ग्यानी संग ओ इड़े परकाश ऑदा मूले है इस गरंत देवेचे एजो खालसा पंध परकाश ये वेचे ऑवी गल असाने बड़े बस्थार देना लिखिए कि पंध परकाश जेड़ा शबद है वी सर्वलो परकाश गरंत बेचा है ये रदान संग पनक्णु जी देदेवालाग चाया पंथ पर गटके में होया तो हमारा इने एत सिरी पंथ प्रकाश सुब बंस सद्गुर पादशाई दस्क बर्न नंग सुबंग इस सर्बलो गरंद वेच लिखा है पंथ प्रकाश शब्द अते फिर तात खालसा शब्द आया बंदई खालसा थे तात खालसा सोद सुदार बर्न आस्रम क मत करतात खालसे बंदं इठात खालसा शब्द सी ओवि खालसे ने सर्बलो गरंद वेच ले फिर तर्म जोड़ शब्द अया थ पूस और गोदरो ही जे दुष्टन तर्मजोद कर असर दलंते तर्मजोद शब्द भी सर्बलो परकाश गरंत विच्वें खालसे ने लिया फिर न्यांग सिंगा दे वेचे चक्रवर्ती शब्द हम दे संत ग्याने कर वाजन संग जी ते जैसे दे पिच्छे लिगा जाएंदा सी चक्रवर्ती जथा चक्रवै पाददाद तुर्पायू तर्मराज पुंचित गिर्वर को हैं लवज भी सर्बलो परकाश गरंत विच्वें लेके ते खालसे ने अपने निज्जी जिंदगी वेचे पर्योग करने शुरू कियते हैं तो इस वास्ते जो ए सर्बलो गरंत है ए माराज कलगी तारदी रचे ले सर्बलो अकाल पुर्खने लोए दा सरीर तारया ते ताई माराज ने लोए दे बाटे देते ने लोए दे बरतन दे तेने लोए दे बरतना विच खाना लोए दे शाहितर अपने कोल रखने माहा लो मैं किंकर करता है जो आप पड़ दे रहरास विच माहा लो वो काउन है सर्बलो यह है इसलिए सर्बलो गरंत कलगी तर पाजशादी अजीम रचे ले दूसरा मैं ब्यद्वी दे मसले वेच भी गुरु ग्रहन सही जी दिया पावने बीड़ा दी चार सो पांक सो वार ब्यद्वी हो चुकी है थाँ थाँ दे उपर सरकारां को लगए बड़े बड़े तरने मी लाए बरगाडी दा मोर्चा भी लगा और कोज साथी चोड़ी वेचे नहीं प्याँ आम लोग केंदे से जडिये न्यांग काम है सुखे नाल राज दे ए बख्करे खान वाले है एक अर्दे कुछ नहीं आम ते दातीनों एक बने होंदे है न दंदे लोगानों दोनों बने है ये संगु बाडर दे उपर गुरु ग जे उना ने जोग कारवाई कीती है तो होनके इंदे सुबूत लेया हो ए लोगान दा हाल है तो ए गुरु का पंधखालसा है सदाए गुरु गरेंड साहिब नो समर्बद है सो मैं समझे दाएं पर बड़ी हासो इनी जी गाल कीती पाई रहें जी संग जी उना ने बड़े उगे विद्वान ने पर गालों ने बड़ी सोची छोटी जी सोच लागे तो उना ने गाल कीती हो दे सर्बलों पोती जी अच्छा गुरु गरेंड साहिब जी बेद भी नह कोड़ें बड़ेंगों चाहिएं तो शर्बलों ने पाड़ देना चाहिएं दसम ने पाड़ेना छाहिएं देगा पाउतिए जी ती गाल नहीं है यह कोई पागोत गीता थी ब्यद्भी करेगा ते गुरू का पंथ खाल सा उत्थे भी डटके खड़ा होगेगा उभी साथे तार्म गरंथ यह चार बेदानों को भी रोल लेगा ना असी उत्थे भी खड़े हुआगे गोद्रोही तुर्क जड़े सी गवनु मारदे सी ते गुरू के पंथ खाल से ने उधी रक्षा करनी शुरू कीती ते तर्म जोद कीता जिने उधी साड़ा नहीं सी ओ पंड़तादा सी पर सच्चे पाज़ा जी ने कुर्बानी देती है जुल्म होवे पामे बाईबल ते होवे पामे पाके कुरान शिरीफ ते होवे पामे चार बेदा उपर होवे ते पामे किसे गरीब ते होवे ते पामे साड़े तार्मक गरंथ इत्यासक गरंथ होना ते होवे जहां साड़े गुरू सहबान गुरू गरान सहब जी दी दाड़ी ते दाड़ी है पामे किसे मा पुर्ख दी पोट देती ते पामे किसे गरीब से ख़दी पोट देती पामे किया नहीं दी पोट देती दाड़ी ते दाड़ी है पागते पागी है पामे अमीर बंदे दी है पामे गरीब दी है पागते पागी है इज्जत ते इज्ज कोई समझे ना समझे बानी गुरुः है बानी मिचे बानी अमरत सारह है जै गुरु नानटसः जाब जाब घुरुठी साहब गुरु Archiv गुरु है घुरस तो अस्थोह तर खाल सा मेरा रूप है खास लुधी गुरु हुआ है असी दसां पाच्छे जह नो एक रूप करके जान दे एक रूप कर जान के पूच दे हैं इस वास्ते गुरू ग्राण सही जी दी ब्यद्बी दे दोशी नो जोग सजा गुरू के पंद खाल से ने दिती है उना नो मारा आज ने खुदम दे उत्शा बक्षिया है सान जाए भी नहीं है भी असी दुझे दे उटंगन करें बाकी ओ बागी नी ओए उना ने अपने आपनों लुकायानी भी असाने नी बढ़िया उना ने अनसूच इतनी की तब काउन कर गया काउन ने उना ने गरिफतारी देती है गज के क्या है मापुर्ख बाबा भीशन सिं और मैंने मानदा तलवार नू नंगतिया में लीडे पाई फिर दे और जैसे तर सफेटे चट के ए और के लगे तूनि मानदा कल की तार नो तेनों दिखाईए कल की तर पाज़ जीदी पगउती है ऑकल ने दखाओ ज़िद और ने सच्चे पाज़ जीदी बारे बड़ा ब अब बोले हैं तो गुरु के सेखने तलवार कटी उदा सीष चटक देता है गुरिफतारी होई जाजनु पता लगा भी गुरु दी निंदिया करदा से ते इना ने एक अदमता उठाया है जाजने किया भी तू कहते मैंनी ये कम कीता है तो कहा लगा नहीं मैं ये नहीं कमा ग गुर्की नंदा सुने कान तिसको पेड़ संकरपान गुरु वास्ते कीता थे कीता गुरु वास्ते बज जाए गुरु वास्ते नरकाज चले जाए गुरु थे गुरु है उन्हाने वी साल सजा कटी है उन्हाने कहा है मैं गुरु वास्ते कर्म कीता है मैं जिंदगी गुर इस वास्ते स्टय हो आन एकनुनी कार्वाई दिलोड सी ओकनुनी कार्वाई दियत आ उपर क्राहि है तश जिते ओना ने बुरूदे शर्दा गुरूदा विश्वच्ण गुरूदी पग्ती दिल्ही तरे उना ने जो पग्ती विखा है इसिस वास्ते है अभर तो करन् कि नहीं ते दुझे उते भी हमें उतंगा ना उठाइए बड़े उगे विद्वान ने सतकार जोग ने पाइए जी संग जी पर एहो जिए शोटियां गला करके अपनी बुद्धी दा जिनाज्या ने करना चाहिए तेनाई सर्बलो वरगा ऐसा जो शाहितर है यदे वेज ते सेंसो राग ते बविंजा पाशा मारे सहब जी इस गरन्त विच वरतियां ने ऐसा महान साइथ दा बड़ा खिजाना है ऐसे अन बोल गरन्त बारे ऐहो जी पुठी सिदी शिबदावली ने वरत ने जाहिए ती तो इन्यें बेंतियां मैं करदा कि मादा जाच वाहि झाले।